नमस्कार साथियों, बीबीटी चैनल में आपका स्वागत है। साथियों, अयोध्या में एयरपोर्ट के लिए जो ज़मीन अधिग्रहित की जा रही है उसका उचित मुआवजा योगी सरकार नहीं दे रही है, जिसको लेके वहाँ की महिलाओं ने कटोरी और चम्मच के साथ प्रदर्शन किया और योगी हाय हाय के नारे लगाए। इस संबंध में समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष माननीय akhilesh yadav जी ने भी कहा है कि कम से कम बीजेपी सरकार, योगी सरकार पुण्य के काम में तो किसानों के साथ न्याय करे, और उन्होंने इस प्रदर्शनकारियों का समर्थन करते हुए योगी सरकार के कारनामों की निंदा किया है। आप स्वयं इस प्रदर्शन को देखें और ये वीडियो बहुत वायरल हो रहा है, किस तरह से महिलाओं ने योगी के खिलाफ अपना गुस्सा प्रकट किया है।
योगी जी, हम धर्मपुर कुटिया गंजा के किसानों को न्याय दो, वह एक समान मुआवजा दो। योगी जी, हम गरीबों किसानों को घर से बेघर मत करो, एयरपोर्ट कहीं और बनवाओ। साहेब, हम अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर कहाँ जाएंगे, कैसे पढ़ाई लिखाएंगे? साहेब, इसी खेती बाड़ी से हमारा परिवार चलता है और वो आप हमसे वो भी छीन रहे हैं। योगी जी, शर्म करो, हम पर रहम करो, जुल्म अत्याचार मत करो, बंद करो ये सब। योगी जी, हमने आपको वोट दिया है, आपने हम हमारे हम लोगों के हाथ में कटोरा थमा दिया है। योगी जी, योगी जी,
योगी जी, हम धर्मपुर शहादत से स्वाति लता कुटिया गंजा के किसानों को न्याय दो, वह एक समान मुआवजा दो। योगी जी, हम गरीब किसानों को घर से बेघर मत करो, एयरपोर्ट कहीं और बनवाओ। साहब, हम अपने छोटे छोटे बच्चे को लेकर कहाँ जाएंगे, कैसे पढ़ाई लिखाएंगे? साहब, ऐसी खेती बाड़ी से हमारा परिवार चलता है, वह भी आप हमसे छीन रहे हैं। योगी जी, शर्म करो, हम गरीबों पर जुल्म अत्याचार बंद करो। योगी जी, हमने आपको वोट दिया, आपने हमारे हाथ में कटोरा थमा दिया।
योगी जी,
योगी जी हाय हाय, योगी जी।
इधर माननीय akhilesh yadav जी ने अपने ट्विटर अकाउंट पे इस घटना की कठोर निंदा किया है और उन्होंने कहा है कि ये योगी सरकार जो है हर मामले में गरीब जनता को सता रही है। अयोध्या में एयरपोर्ट है तो गरीबों की, किसानों की जो भूमि आपने लिया है उसका मुआवजा भी आप ठीक से नहीं दे रहे हैं, और इस अन्याय के खिलाफ उनके परिवार वाले जो पीड़ित हैं अपने परिवार के भविष्य की चिंता को लेके और महिलाओं के नेतृत्व में चम्मच कटोरी बजा के योगी जी हाय हाय, योगी जी हाय हाय यह प्रदर्शन किया है। यह अति दुर्भाग्यपूर्ण है। माननीय अखिलेश जी ने कहा कि भाजपा सरकार को पुण्य के कार्य में तो कम से कम ईमानदारी बरतनी चाहिए। जितनी जल्दी हो सके देश के अन्य भागों में जिस तरह से किसानों को उचित मुआवजा दिया गया है, तो भगवान श्री राम की नगरी अयोध्या में अगर आप ज़मीन ले रहे हैं एयरपोर्ट के लिए, तो किसानों की सिर्फ वही एकमात्र रोटी रोजी छोटे किसानों को होती है, तो कम से कम उसको तो ना छीने। आप धर्म का काम करने चले हैं, दुनिया भर के लोग वहाँ आएंगे और आपकी करतूत जब सुनेंगे तो वो बहुत आपकी दुनिया भर में निंदा होगी। तो इसलिए जितनी जल्दी हो सके प्रभावित किसानों का उचित मुआवजा दिया जाए और उनको जो भी सुविधा हो सके वो देनी चाहिए। बस साथियों, आज इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगा हो, पहली बार आए हैं चैनल पे मेहमान हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर करिएगा तो ये बात अन्य साथियों तक पहुंच जाएगी, लाइक करिएगा तो हमारा मनोबल बढ़ेगा। Thank.